हेलो ट्रेडर्स, कल हमने ग्लेनमार्क को ट्रेड किया था, फार्मा सेक्टर का ही स्टॉक था। आज हमने जायडस को ट्रेड किया था, ये भी फार्मा सेक्टर का ही स्टॉक है। एंड संडे इवनिंग में हमने ये डिक्लेयर किया था कि इस वीक हम लोग फार्मा सेक्टर में सिर्फ और सिर्फ शॉर्ट सेलिंग के ट्रेड ही देखेंगे, क्योंकि इस वीक फार्मा सेक्टर ने आपको शॉर्ट सेलिंग के कंफर्मेशन दिए ना, तो बहुत अच्छे अच्छे मूव आपको देखने को मिलेंगे। इसी वजह से हमने कल भी फार्मा सेक्टर का ही स्टॉक ट्रेड किया था एंड आज भी हमने जायडस का ट्रेड एग्जीक्यूट किया। आज का जो वीडियो है, पॉइंट ऑफ एक्शंस की जो इंपॉर्टेंस होती है और कौन से पॉइंट एक्शंस पर एक्चुअली हमें वर्क या फिर प्रैक्टिस को आगे की तरफ बढ़ाना चाहिए, इनके ऊपर हम डिस्कशन करेंगे। दो ट्रेड्स हैं। सबसे पहला तो कल का भी ट्रेड, यानी कि कल का वो वीडियो जो कि हमें कल ही अपलोड कर देना चाहिए था, बट एंड कल हमारे पर्सनल काम की वजह से अपने डेस्क छोड़कर हमें बाहर जाना पड़ गया था। सो कल भी हमारा काम अधूरा ही छूट गया था। आज हमने वो सारा काम कंप्लीट किया है। सो कल का और आज का ये दो दिन के ट्रेड्स मिला करके हम आज के वीडियो आप लोगों के साथ शेयर करें। दोनों ट्रेड्स को देखिएगा, समझिएगा। मन में अगर कुछ क्वेश्चंस उठते हो तो आप उसे कमेंट कर सकते हो। सिर्फ हवा हवाई बातें नहीं है, हम ट्रेड्स एग्जीक्यूट कर रहे हैं, उसके पीछे का रीज़न क्या है ट्रेड एग्जीक्यूट करने का, एनालिसिस किस तरह की हो रही है, point of actions, lower and higher time frame की कुल मिलाकर के जो भी चीज़ें हैं वो सारी की सारी हम लोग लाइव मार्केट में एक्सपीरियंस कर रहे हैं, उसे आप लोगों के साथ शेयर कर रहे हैं। तो हो ना हो वीडियो काफ़ी हेल्पफुल आप लोगों के लिए होते हैं, तो वीडियो को ज़रूर से ज़रूर एक लाइक कर दीजिएगा, बिकॉज आपका एक लाइक और एक कमेंट बहुत एनर्जी हमें प्रोवाइड करता है नेक्स्ट वीडियो की प्रिपरेशन के लिए। So thanks and Telegram channel का लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप लोग TELEGRAM CHANNEL ज्वाइन कर सकते हो। बहुत सारी चीज़ें, जैसे आज ट्रेड जब हमारा चल रहा था उसमें रनिंग प्रॉफिट्स था, एग्जिट किया था, कुल मिलाकर के जो भी सारी चीज़ें हैं उसको यूट्यूब पर तो ऐसे अपलोड कर नहीं सकते। सो टेलीग्राम पर कंटिन्यूएशन में हम लोगों की कनेक्टिविटी बनी रहती है। सो थैंक्स एंड स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। देखिए अभी आगे चल करके हम लोग एक पॉइंट ऑफ एक्शन के ऊपर डिस्कशन कर रहे हैं, क्योंकि वो आगे का जो वीडियो वो हमने ऑलरेडी कल रिकॉर्ड किया हुआ था, कल ही उसका सारा काम हुआ था, वो कल का वीडियो है, उसमें बहुत अच्छी तरह से हमने पॉइंट ऑफ एक्शन समझाए हैं। उन पॉइंट ऑफ एक्शंस को जब आप देखोगे आगे चल करके तो इस चीज़ को जो अभी हम बात कहने जा रहे हैं आपसे, उस चीज़ को बहुत अच्छी तरह से आप रिलेट कर पाओगे। जैसे कि आगे की वीडियो में हमने ये बताया कि डेली टाइम फ्रेम पर कौन से प्राइस एक्शंस एक्चुअली वर्क करते हैं। यहाँ पर एक हमें एक कॉमन लाइन या फिर एक ऐसा प्राइस चाहिए होता है, एक कॉमन प्राइस, जहाँ पर प्राइस अगेन एंड अगेन आपके लेवल्स को टच करके डाउन या फिर अप मूव दिखाए। यानी कि मेरे पास एक मेरी मास्टर कैंडल बन जाती है एंड यहाँ से प्राइस जब जब प्राइस आपका इस आपकी कॉमन लाइन से टकराता है, कॉमन प्राइस से टकराता है, सो प्राइस के अंदर एक बड़ा मूव आपको देखने को मिलता है। तो जायडस के अंदर भी यही हुआ है कि प्राइस आपका एक लेवल से टकरा करके बार बार नीचे की साइड में गिर रहा है। फिर से यहाँ से इसकी मूवमेंट स्टार्ट हुई, प्राइस आपका एक लेवल से नीचे की तरफ गिर रहा है। बहुत सिंपल लॉजिक के साथ जायडस को हमने ट्रेड किया था। और कल का जो ट्रेड था उसमें तो एंट्रीज के कंफर्मेशन लिए नहीं थे, बिल्कुल ऐसे हमने नेकेड नेकेड ऐसे ट्रेड मार दिया था एक रिट्रेसमेंट पर। फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर देखोगे, यहाँ पर देखिए जो आपकी मास्टर कैंडल है हमारी, वो ये ग्रीन वाली कैंडल है। यहाँ पर जो वॉल्यूम्स के कंफर्मेशंस थे, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट के बाद में ये जो मेरी सबसे फर्स्ट एंड ये वाली जो पॉजिटिव वॉल्यूम बनी है, इसने हमें दे दिया था एक एरिया।
एंड ये जो ग्रीन वाली कैंडल ये वाली बन रही है, इसने हमें एक सपोर्ट प्रोवाइड किया था आज के लिए। आज बोल सकते हैं या फिर इस पूरे वीक हम प्राइस ने इस रेंज के नीचे ही मूवमेंट दिखाया है। नौ, दस, ग्यारह, बारह, चार दिन हो गए। कल फ्राइडे का सेशन है, हो ना हो कल भी अगर मार्केट आपको इस लेवल पर फिलहाल अब तो मुश्किल है यहाँ पर मिलना, लेकिन किसी भी चांस से प्राइस अगर गैप अप ओपनिंग दिखाने के बाद में इस लेवल पर मिलता है आपको, तो अब कर देना शॉर्ट अपने एंट्रीज के कंफर्मेशंस लेने के बाद में। जैसे सपोर्ट टूट रहा है आप लोग यहाँ से शॉर्ट कर देना। अब यहाँ पर देखिए लोअर टाइम फ्रेम पर, क्योंकि मेरी मास्टर कैंडल कौन सी है, ये ग्रीन वाली कैंडल। अब लोअर टाइम फ्रेम पर हम आते हैं, इसके अंदर देखिए क्या हुआ, प्राइस यहाँ से टकराया नीचे की दिशा में। फिर से देखिए कल के सेशन में क्या हुआ था, प्राइस ने बिल्कुल इसी जगह से सपोर्ट लिया था, यहाँ से नीचे। आज के सेशन में क्या हुआ है, प्राइस फिर से उसी जगह से टकराया, फिर से नीचे। ये बहुत प्यारे मूवमेंट्स हैं जिसको कि अगर हम ऑब्जर्व करते हैं ना ठीक से, तो स्टॉक्स के मूवमेंट हमें बहुत अच्छी तरह से पकड़ में आ जाते हैं। करीब सत्रह वत्रह हज़ार के आसपास का प्रॉफिट इसके अंदर अपना चल रहा था, लेकिन लास्ट क्लोज होते होते करीब चौदह चौदह या साढ़े चौदह हज़ार रुपये का प्रॉफिट इसके अंदर हम लोगों ने बुक किया। कम हो गया करीब, क्योंकि एक्चुअल जो देखिए टारगेट्स थे हमारे वो five ninety three point nine zero के या थोड़ा सा ऊपर की साइड में थे, पाँच दस पैसे। बाद में जो एग्जिट हुई है हमारी five ninety three point ninety five पर हुई है, एंड जो हमारा रिवाइज टारगेट था five nine zero point two five पर, यहाँ पर हमें निकलना था, वेट कर रहे थे बट प्राइस यहाँ पर आया नहीं, थोड़ी ही दूर पर आया और यहाँ से फिर ये ऊपर की तरफ चला गया। और जो हमारा एक्सपेक्टेड एग्जिट पॉइंट था यहाँ से फिर हमने एग्जिट कर लिया। तो डेली टाइम फ्रेम पर बहुत बेसिक चीज़ थी, कोई भी मुश्किल नहीं थी ट्रेड एग्जीक्यूट करने में, ना ही आज में और ना ही कल में। 2400 क्वान्टिटी के साथ में ज़ाइडस को हमने ट्रेड किया था, which was beautiful trade. So thanks and बढ़ते हैं हम लोग अब आज के अगले सेशन में। Hello traders and welcome to the studio. आज तक हमने बहुत सारे मेथड्स आप लोगों को बताए हैं ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए। बेसिकली सबसे ज़्यादा जो अपने लिए इंपॉर्टेंट होता है वो होता है point of action. Point of actions trade करने के, पॉइंट ऑफ एक्शंस को पहचानने के बहुत सारे मेथड्स, बहुत सारी टेक्निक, स्ट्रेटजीज, सारी चीज़ें हमने आप लोगों के साथ शेयर की हैं। आने वाले समय में और भी धीरे धीरे करके सिस्टम्स, जितनी भी स्ट्रेटजीज हो सकती हैं वो हम आप लोगों के साथ शेयर करेंगे, ताकि जब भी आप ट्रेड एग्जीक्यूट करो तो उसमें आपकी हेल्प हो और आपके ट्रेड्स और ईजी हो सकें। जितना आसान होगा उन्हें पढ़ पाना, जितना आसान हो पाएगा उन्हें रीड कर पाना, उतनी ही अच्छी तरह से हम उससे फिर ट्रेड कर पाते हैं। हड़बड़ी में कुछ नहीं होता, बस जल्दबाजी में कर दिया, क्योंकि अक्सर जो जैसा हम बोलते हैं कि ये अपना एक दिन का काम नहीं है कि जैसे भी चाहे जल्दबाजी में कर दिया, ये अपना परमानेंट का काम है, यही एक्चुअली अपना काम है। तो जितना हो सके फोकस के साथ, सबसे ज़्यादा फोकस के साथ करने वाला ये काम है। ये डिस्कस हम आपसे इसलिए कर रहे हैं क्योंकि जितने भी पॉइंट ऑफ एक्शंस हमने अभी तक आप लोगों को बताए हैं वो सारी थी टेक्निक्स। अभी किस तरह के पॉइंट ऑफ एक्शंस यानी कि POA एक्चुअली वर्क करेंगे, एक्चुअली वर्क करेंगे इससे मेरा मतलब है कि कौन से पॉइंट ऑफ एक्शंस पर हमें ध्यान देना चाहिए, किसे हम लोग और प्रैक्टिस करके उसे सुधार सकते हैं। तो पॉइंट ऑफ एक्शंस निकालेंगे नहीं हम लोग आज, कौन से पॉइंट ऑफ एक्शंस हैं जिसके ऊपर कि हमें और ज़्यादा उसे प्रैक्टिस करनी चाहिए, इंपॉर्टेंट पॉइंट ऑफ एक्शंस, उन दो इंपॉर्टेंट पॉइंट ऑफ एक्शंस के ऊपर हम लोग डिस्कशन करेंगे कि कैसे उन पॉइंट ऑफ एक्शंस को हम लोग निकाल करके पहचान सकते हैं, ताकि ट्रेड जब करें तो उसमें एक प्रॉपर मैनेजमेंट हमारा हो, रीडिंग्स में आसानी हो। आज जो हमने ट्रेड किया था ग्लेनमार्क को ट्रेड किया था, फार्मा सेक्टर है। शायद संडे की शाम को हमने ये मैसेज ग्रुप में शेयर किया था कि फार्मा सेक्टर में इस वीक हम लोगों को बहुत ज़्यादा चांस है कि एक डाउनफॉल देखने को मिले। ग्लेन फार्मा को हम कल भी देख रहे थे क्योंकि कल मेरा व्यू था कि ये साइडवे रह सकती है मार्केट, तो कल तो बहुत अच्छा <laughs> मूव इसने दिखा दिया था। बट आज गैप अप हुआ, गैप अप होने के बाद में जब प्राइस अप साइड की तरफ सस्टेन होने लगा तो ग्लेन फार्मा को तो हम कल से ही देख रहे थे, ये मेरे रडार पर था और इसमें करना है शॉर्ट। पूरे वीक हम ग्लेनमार्क को देखेंगे और जब जब हमें मौका मिलेगा हम ग्लेनमार्क को ट्रेड करेंगे ही करेंगे, बाई नहीं करेंगे, सिर्फ और सिर्फ हमें शॉर्ट सेलिंग ही करनी, शॉर्ट सेल ही करेंगे। तो ग्लेनमार्क को आप भी अपने रडार पर रखिए, जब भी ये सेटअप बनाएगा हम लोग उसको ट्रेड करेंगे। आज को जब हमने ट्रेड किया था 1000 क्वांटिटी के साथ हमने इसके अंदर प्री एंट्री ली थी 794.35 पर। Stop loss just day high का स्टॉप लॉस था अपना 796 के अप में थोड़ा सा स्टॉप लॉस था। एंड प्रीवियस थ्री डेज़ का जो मेरा लो बन रहा था, इन लोस के नीचे मेरे टारगेट्स थे, इसके नीचे। तो यहाँ पर हमने अपने टारगेट्स बुक किए करीब तेरह हज़ार या चौदह हज़ार रुपये के आसपास का, चौदह हज़ार आठ सौ, तेरह हज़ार आठ सौ कुछ का प्रॉफिट हमने ओवरऑल आज के ट्रेड में बुक किया। इजी ट्रेड था, कुछ मुश्किल नहीं। अब जो पॉइंट ऑफ एक्शंस हम आपसे डिस्कस कर रहे हैं कि एक्चुअली कौन से पॉइंट ऑफ एक्शंस इंपॉर्टेंट होते हैं, उसको थोड़ा सा मान लीजिए आपने किसी भी मेथड से ये अपनी एक रेंज निकाल ली। अच्छा, पॉइंट ऑफ एक्शन जब आप सर्च करने जाओगे तो ये आपको कहीं मिलेगा नहीं। हाँ, एसएमसी में एक कॉन्सेप्ट आता है पीओआई, पॉइंट ऑफ इंटरेस्ट। हम उसको अपनी लोकल, मेरी अपनी पर्सनल लैंग्वेज, हम उसको पॉइंट ऑफ एक्शन बोलते हैं। पॉइंट ऑफ एक्शन से मेरा मतलब है कि वो जगह जहाँ से हम लोग बाई करें या फिर सेल करें। हम लोग दो तरह के पॉइंट ऑफ एक्शन समझेंगे। जैसे कि सबसे ये हो गया हमारा सपोर्ट और रेजिस्टेंस।
अब सिंपल
हम लोग बहुत आसानी से सपोर्ट्स और रेजिस्टेंस निकाल लेते हैं, बट इसको आइडेंटिफाई कैसे करते हैं, इस पर आइडेंटिफिकेशन कैसे करेंगे, रेजिस्टेंस पर एक्चुअली रेजिस्टेंस के कंफर्मेशंस किस तरह से लिए जाते हैं, सपोर्ट्स पर एक्चुअली सपोर्ट्स के रेजिस्टेंस कैसे लिए जाते हैं, जिससे कि हम लोग जब रीडिंग स्टार्ट करें तो हमारे अंदर ये कॉन्फिडेंस हो कि हाँ, हम एक सही जगह से पॉइंट ऑफ एक्शंस तक पहुंचने की कोशिश कर रहे हैं या सही जगह से हम पॉइंट ऑफ एक्शंस की रीडिंग कर रहे हैं। यहाँ पर देखिए डेली टाइम फ्रेम पर हम लोग जो भी रीडिंग करेंगे डेली टाइम फ्रेम पर करेंगे। अब डेली टाइम फ्रेम पर ये वाला जो अपना एरिया है, यहाँ पर किस तरह की कैंडल्स आपको देखनी है एंड यहाँ पर ये जो वॉल्यूम स्ट्रक्चर्स हैं इन्हें हम लोग कैसे रीड करेंगे कि ये जो लाइन अभी हमने ड्रॉ की है, यहाँ पर हमने कहा कि डेली टाइम फ्रेम की जो कैंडल्स हैं यहाँ पर रिएक्ट कैसे कर रही हैं, ये बात अलग हो गई।
एंड यहाँ
डेली टाइम फ्रेम की कैंडल्स रिएक्ट कैसे कर रही हैं इसको देखते हुए ही हम अपने लेवल्स निकालते हैं। तो दोनों चीज़ें देख रहे हैं ना, आपस में जुड़ी हुई हैं। ऐसा नहीं है कि हम लोग हायर टाइम फ्रेम की जो लाइन है वो डेली टाइम फ्रेम से किसी अलग टाइम फ्रेम से लेकर के आ रहे हैं।
हायर टाइम फ्रेम की वो लाइन्स ही हैं। अब हायर टाइम फ्रेम पर हमने लाइन्स ड्रॉ कर ली। लाइन्स ड्रॉ करने का जो मेथड है वो तो डेली टाइम फ्रेम की कैंडल्स के एक्शंस ही है। बात समझ पा रहे हैं मेरी आप? जैसे कि रेजिस्टेंस लाइन है, अब हमने ये रेजिस्टेंस लाइन ड्रॉ करने के लिए आप मान के चलिए कि हमने Falling Rose पैटर्न ड्रॉ कर लिया एंड Falling Rose पैटर्न से हमने अपने लेवल निकाल लिए। अब Falling Rose के अकॉर्डिंग प्राइस का हमारी लाइन के ऊपर रिएक्शंस कैसे हो रहे हैं, किस तरह से प्राइस हमारी लाइन को रिएक्ट कर रहा है, इससे फिर हम आगे की तरफ एक स्टेप और आगे चले जाते हैं कि एक्चुअली कौन से पॉइंट ऑफ एक्शंस पर हमें फोकस करना चाहिए। ये जो चार कैंडल्स अभी हमने ड्रॉ की हैं, आपको कोई कोई चार्ट, कुछ कुछ चार्ट्स ऐसे दिखेंगे जहां पर आपका रेजिस्टेंस एरिया जो मार्क करोगे, जब भी प्राइस आपका इस वाले लेवल पर टकरा रहा है नीचे की तरफ आ रहा है, फिर यहाँ पर टकराया है फिर से नीचे की तरफ आ गया, फिर से यहाँ पर टकराया है फिर से नीचे की तरफ आ गया, अगेन यहाँ पर इसकी मूवमेंट हुई और फिर से प्राइस हमारा नीचे की तरफ गिर गया। यहाँ पर देखने वाली बात क्या है कि प्राइस जब जब हमारे पर्टिकुलर किसी पॉइंट को टच कर रहा है, यहाँ से डाउन साइड की तरफ इसके अंदर फॉल आ रहे हैं। अब ये सबसे आसान, सबसे ईजी तरीका होता है अपने पॉइंट ऑफ एक्शंस को आइडेंटिफाई कर लेने का और ये डिसाइड करना कि हाँ अब अगर हमें ट्रेड करना तो हम इसी जगह से करेंगे। इसका बहुत अच्छा एग्जाम्पल मिलेगा आपको आज के ट्रेड में। ग्लेन फार्मा ने क्या किया है, हमने उस लेवल से जस्ट इसको ट्रेड किया जहां पर प्राइस पिछले दो से तीन दिन से लगातार डाउन साइड की तरफ गिर रहा है। जब जब प्राइस वहां पर आया नीचे की तरफ गिरा है। अभी हम लोग चलेंगे चार्ट्स पर, इसका एग्जांपल लेंगे। इससे पहले हम इस चीज़ को समझ लेते हैं। एंड यहाँ पर वॉल्यूम्स के कुछ बेसिक से स्ट्रक्चर्स होते हैं, उसको फॉलो करना कंपलसरी होता है, बहुत ज़रूरी होता है, क्योंकि यहाँ पर बहुत सारी कंफर्मेशन हमें मिलती हैं वॉल्यूम्स के थ्रू। फिलहाल वॉल्यूम को हम यहाँ पर डिस्कस नहीं कर सकते, अभी जो हम पूरी तरह से फोकस करेंगे वो सिर्फ प्राइस के ऊपर होगा। तो एक तो छोटी सी चीज़ जो भी हमने आपको बताई कि प्राइस आपका सेम लेवल से अगेन एंड अगेन रिजेक्ट होना चाहिए। दूसरा, यहाँ पर देखिए होता क्या है, जैसे कि ये आपके पास कैंडल्स फॉर्म हो गई और आपने एक कोई लेवल ड्रॉ कर लिया। अब यहाँ पर ये मान के चलिए कि इसी जगह पर आपको कोई एक ये कैंडल मिली। अब यहाँ पर हुआ क्या, ये जो मेरी ब्लू वाली लाइन है ये डेली टाइम फ्रेम की लाइन है, ये मेरा डेली टाइम फ्रेम का पॉइंट ऑफ एक्शन है जहाँ से मैं ट्रेड्स एग्जीक्यूट करें, वो लाइन हमारे पास आ गई। अब हम देख रहे हैं कि प्राइस कई बार इस जगह से नीचे की तरफ आया है, यहाँ से भी नीचे की तरफ आया है, इस जगह से भी नीचे की तरफ आया है और यहाँ भी नीचे की तरफ आया। इन चारों ही दिनों में जो एक कॉमन प्राइस एक्शन हुआ है कि चार की चारों कैंडल्स हर बार एक प्राइस से टकराई ज़रूर है, वो है ये वाली। यहाँ से प्राइस टकरा करके नीचे की तरफ आया। अब हम ये देख रहे हैं कि प्राइस जब जब यहाँ पर आ रहे हैं यहाँ से नीचे की तरफ गिर रहा है, फिर से यहाँ से टकराया नीचे की तरफ आ गया, अगेन यहाँ से टकराया फिर से नीचे की तरफ आ गया। ओके, इससे पहले की कुछ मूवमेंट देखिए जिससे कि आपको और क्लैरिटी दिखे, समझ पा रहे हैं ना। अब यहाँ पर देखिए सेकेंड डे एक मदर कैंडल फॉर्म हुई। इस मदर कैंडल ने काफ़ी सारी चीज़ें हम लोगों के लिए आसान बनाई हैं, बशर्ते कि हमें उस चीज़ को बस देखना है। यहाँ पर वॉल्यूम के भी कुछ स्ट्रक्चर्स होते हैं जो कि हम फॉलो करते हुए चलते हैं। देखिए फिर वॉल्यूम पर आ गए, इसको यहाँ पर हम डिस्कस नहीं करेंगे।
सिर्फ प्राइस को ही देखेंगे अभी। प्राइस ने यहाँ पर बना दी एक मदर कैंडल। अब ये जो मदर कैंडल हमारी फॉर्म हुई, इसके नेक्स्ट डे देखिए इसको अप साइड की तरफ ब्रेकआउट मिला यहाँ से। अब अगर प्राइस को ऊपर की तरफ जाना था तो ये अप साइड की तरफ ही जा सकता। ये वापस से आपकी इस मदर कैंडल के अंदर क्या करने आया। दूसरा, डेली टाइम फ्रेम का ये जो एरिया है ये इससे भी टकरा रहा है। यहाँ पर देख रहे हैं ना, सिर्फ नज़रिए की बात है, वो जो आपका पॉइंट ऑफ व्यू है चार्ट को देखने का, वो यहाँ से धीरे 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 करके चेंज होता है और बेहतरी की तरफ हम लोग जाते हैं। एक कैंडल, एक लाइन तो हमने निकाल ली। अब इसके इंटरनल स्ट्रक्चर्स को रीड कीजिए। ये एक जो मदर कैंडल फॉर्म हो गई, अब प्राइस को अगर ऊपर की तरफ जाना तो ये ऊपर की तरफ जा सकता है। ये वापस हमारी रेंज के अंदर क्या करने आया, पहली चीज़। दूसरा, ये हमारे पॉइंट ऑफ एक्शन से भी टकरा रहा है। कंफर्मेशंस बढ़ रही है ना कि प्राइस हमारा, यस, अगर अपसाइड की तरफ जाना था तो ये जा सकता था। ये सेल में भी चांस है कि ये सेल हो सकता है, यानी कि जो मूवमेंट है चांसेस बढ़ रहे हैं कि ये डाउन साइड की तरफ गिर सकता है। इसके बाद में ये रेंज के अंदर आ गया। यहाँ पर एक चीज़ ये हुई है कि प्राइस ने अप साइड की तरफ ओपनिंग या क्लोजिंग नहीं दिखाई, सिर्फ ये विक बना करके अप साइड की तरफ चला गया। अब यहाँ पर क्या हो सकता है, इसी जगह पर देखिए ये भी एक मदर कैंडल बन गई। यहाँ पर मे भी चांस है कि प्राइस आपका गैप अप हो जाए, ऊपर से गैप अप हो, बट गैप अप हो जाने के बाद में यहाँ पर आकर के प्राइस इस जगह पर थोड़ा बहुत सपोर्ट ले एंड अगेन प्राइस फिर आपका डाउन साइड की तरफ गिर जाए और प्राइस वापस से आपका आपकी रेंज के अंदर आ जाए। इसके नेक्स्ट डे क्या हो सकता है कि प्राइस जब जब मेरी इस वाली कैंडल के हाई को या किसी भी एक बुलिश मूवमेंट को अपसाइड की तरफ ब्रेक करने की कोशिश कर रहा है, इसके अंदर रिजेक्शन आ रहा है, प्राइस हमारा नीचे की तरफ गिर। फिर अगले दिन हम लोग क्या करते हैं, इसके अंदर एक शॉर्ट सेलिंग का प्लान करते हैं। ये बहुत बेसिक सा नेचर होता है। यहाँ पर प्रैक्टिस का जो सबसे पहला स्टेप होता है, आपको चार्ट पर फॉर्मेशंस फाइंड करनी है। सेकंड स्टेप में वो फॉर्मेशंस क्या रिएक्ट डाल रहे हैं चार्ट्स के ऊपर, फिर हम लोग इसके ऊपर आते हैं, फिर इसकी प्रैक्टिस होती है। यहाँ पर फर्स्ट अगर ये फॉर्मेशन हम क्लास में पढ़ा रहे हैं तो फर्स्ट वीक तो सिर्फ इसी में चला जाएगा कि एक्चुअली चार्ट के ऊपर ये फॉर्मेशन है और आपको दिख नहीं रही है, वो दिखाई ही नहीं पड़ेगी। फिर उसको एक एक करके जैसे जैसे हम पॉइंट आउट करते जाते हैं कि देखिए ये अपना पॉइंट ऑफ एक्शन है यहाँ पर। अच्छा, ये मदर कैंडल में सिर्फ एग्जांपल के लिए बताई है, मदर कैंडल का इतना ज़्यादा यूज़ हम करते नहीं हैं। मदर कैंडल के अलावा बहुत सारी फिक्स फॉर्मेशन है अपनी, जिनका यूज़ हम लोग डेली या फिर लोअर टाइम फ्रेम पर करते हैं, वो और भी ज़्यादा एक्यूरेट होती हैं। यहाँ से देखने, समझने और सीखने वाली बात यह है कि जिस लाइन से हम लोगों को ये अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करना है, यहाँ से एक्स्ट्रा कन्फर्मेशंस के लिए वो जो हमने कहा ना कि बेस्ट पॉइंट ऑफ एक्शन या फिर दो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट ऑफ एक्शंस कौन से हैं, एक्चुअली कौन से पॉइंट ऑफ एक्शंस वर्क करते हैं, तो वो ये पॉइंट ऑफ एक्शंस हैं। एक तो एक ये लाइन हमने निकाल ली, इस लाइन के पास से प्राइस के मूवमेंट किस तरह के हो रहे हैं कि यहाँ पर देखिए एक ये मदर कैंडल फॉर्म हुई, ये हुई, ये हुई, ये ये आगे की तरफ आ गई, ये एक बुलिश कैंडल, प्राइस को ऊपर की तरफ जाना तो फिर ये चला जाए, लेकिन प्राइस जब जब अप साइड की तरफ जा रही है ये नीचे की साइड में ही गिर रहा है। अब यहाँ पर क्या हुआ कि एक मदर कैंडल फॉर्म हो गई है ना, ये देखिए ये कैंडल फॉर्म हुई। मे भी हो सकता है कि प्राइस आपका गैप अप ऊपर की तरफ मार दे, और वापस से फिर ये नीचे की तरफ आ जाए। जैसे प्राइस आपका नीचे की साइड में आया, इसने क्लोजिंग कर दी कि अगर प्राइस हमारा एक्चुअली स्ट्रॉन्ग था तो ये ऊपर की तरफ जा सकता था, वापस से मेरी मास्टर कैंडल की रेंज के अंदर करने क्या आया। अब जैसे ही प्राइस हमारा डाउन साइड की तरफ आएगा ना, जैसे ही ये गिरेगा, हमारे पास हमारा ये वाला पॉइंट ऑफ एक्शन रखा हुआ है एंड हम अब यहाँ से अपना ट्रेड कर देंगे। ये तो पहला पॉइंट ऑफ एक्शन है जिस जो कि आपको ज़रूर से ज़रूर मास्टर करना होगा। और ये जो मदर कैंडल हम बता रहे हैं ये सिर्फ एक साइन है, साइन है एक बुलिश ब्रेकआउट का कि आपके लेवल को ब्रेक कर दे प्राइस किसी बुलिश फॉर्मेशन के साथ में और वापस से प्राइस आपका आपकी रेंज के अंदर आए तो आप शॉर्ट कर सकते हो। और इसका जस्ट वाइस वर्सा भी होता है कि एक कोई सिंगल कैंडल फॉर्मेशन अगर हम लोग ले लें, यानी कि दो कैंडल्स मिल करके एक सिंगल कैंडल फॉर्मेशन फॉर्म होती है। अब इसका प्राइस ब्रेकआउट अगर नीचे की दिशा में करे, इसने गैप डाउन ओपनिंग दी बट क्लोजिंग ऊपर की तरफ कर दी। क्या हो रहा है, यहाँ से नीचे से इसको मिल रहा है सपोर्ट। हम इस जगह से ट्रेड नहीं करेंगे, हमारी ट्रेड करने की जगह होगी ये, क्योंकि हो सकता है कि प्राइस वहाँ से नीचे की तरफ गिरे और नीचे, नीचे की तरफ चला जाए। तो हम वेट करते हैं कि प्राइस इस जगह से अप साइड की तरफ आएगा, यानी कि मेरे पॉइंट ऑफ एक्शन पर आएगा, तब हम यहाँ से ट्रेड मारेंगे। अब देखना, आप इस तरह से जब आप काम करोगे तो आपको आपकी एक्यूरेसी, ट्रेड करने की जो एक्यूरेसी है ये बढ़ती हुई दिखाई पड़ेगी और, और अच्छे से काम कर पाओगे। अब हम लोग देखेंगे अपना second point of action. Second वाले पॉइंट ऑफ एक्शन में क्या होता है, यहाँ पर भी इंटरनल स्ट्रक्चर्स के थ्रू हम लोग ट्रेंड आइडेंटिफाई करने की कोशिश करते हैं। ट्रेंड आइडेंटिफाई बोलना शायद सही नहीं होगा, बेसिकली हम लोग यहाँ पर अपनी वो जगह तलाशते हैं जहाँ से कि हमें ये डिसाइड करना होता है कि एक्चुअली में जाना किस साइड में है। जैसे कि एक बेसिक सी चीज़ होती है, सेकंड जो पॉइंट ऑफ एक्शन आपका बन रहा है, जस्ट इमेजिन कि आपने कोई भी एक लाइन ड्रॉ कर ली, अब उसके पहले आप रीडिंग कैसे करोगे, हमें यहाँ से ट्रेड एग्जीक्यूट करना है। आपने कई बार देखा होगा कि हम ट्रेड तो कर रहे हैं 603 के लेवल्स, बट रीडिंग जो हमारी स्टार्ट हो रही है उसकी 50 या 40 पॉइंट नीचे से हम रीडिंग स्टार्ट करके अपसाइड की तरफ जा रहे हैं। ये होता है कि क्या जिस पॉइंट ऑफ एक्शन से हम ट्रेड करने जा रहे हैं वो सही है, या डाउन साइड से अप से अप से डाउन साइड की तरफ हम रीडिंग करते हुए आ रहे हैं। तो इससे हम ये तय करते हैं कि एक्चुअली हम जिस पॉइंट ऑफ एक्शन पर वर्क कर रहे हैं क्या वो काम कर सकता है या नहीं कर सकता है। इससे आप सेकंड वाले एग्जांपल्स ये समझिए कि यहाँ पर हमने एक पर्टिकुलर प्राइस पर एक लाइन अपनी ड्रॉ कर दी। अब आप रीडिंग करिए कि यहाँ तक अगर हमें रीड करते हुए आना तो हम कैसे आएंगे। यहाँ से देखिए low protected high break, high break हुआ, यहाँ पर आपका हाई ब्रेक हुआ एंड यहाँ पर आपका हाई ब्रेक हुआ। प्राइस हाई ब्रेक करते हुए आपका अपसाइड की तरफ आया। अब यहाँ से क्या होना चाहिए, जैसे प्राइस हाई ब्रेक कर रहा है यानी कि अपसाइड की तरफ जा रहा है तो ये ऊपर की तरफ निकल जाना चाहिए, है ना। यहाँ पर भी हाई ब्रेक हो जाए, प्राइस हमारा अपसाइड की तरफ चला जाए। बट इस वाले पॉइंट ऑफ एक्शन पर आने के बाद इसके जो price action है वो कुछ कुछ चेंज होने लग गए, यानी कि जैसे यहाँ पर आया प्राइस आपका रिजेक्शन दिखाने लग गया, रिजेक्ट हो गया। जस्ट फॉर एग्जाम्पल आप जैसे इस वाले फॉर्मेशन को देख लो, कि प्राइस नीचे से कहीं अप साइड की तरफ आया हो और इसने सेम इस तरह के रिएक्शंस दिखाए हो, प्राइस आपका पर्टिकुलर एक पॉइंट से रिजेक्ट होकर के नीचे की तरफ आया हो। यहाँ पर क्या हुआ कि वापस से प्राइस ने आपका लो ब्रेक कर दिया। मतलब सबसे पहला जो सिम्टम दिखाया कि प्राइस ने अपने हाई के ऊपर सस्टेनेबिलिटी नहीं दिखाई हमें, ये प्रीवियस कैंडल की रेंज के अंदर ही आकर के क्लोज हो गया। सेकंड टाइम में प्राइस ने अपना लो ब्रेक कर दिया। यहाँ पर देखिए सबसे पहला सिम्टम ये दिखाई पड़ा कि प्राइस ने हमारा लो ब्रेक किया। क्या हो सकता है, प्राइस ने एक और आपकी ये दो, इन दोनों ही कैंडल की रेंज के अंदर में आकर के क्लोजिंग की। ये निगेटिव सिम्टम नहीं है एक्चुअली अभी। अब यहाँ से क्या हो सकता है कि प्राइस आपका अगेन अप साइड की तरफ हो सकता है कि गैप अप ओपनिंग दिखा और प्राइस आपका अप साइड की तरफ चला जाए। ये सारी चीज़ें हो चुकी हैं, ऐसा नहीं है कि लाइव मार्केट में बैठ करके ये सारी चीज़ें हो रही है और हम देख रहे हैं। प्राइस एक्शंस फॉर्म हो चुके हैं एंड अब हम इसे रीड कर रहे हैं। रीड हम क्यों कर रहे हैं, ये तय करने के लिए कि एक्चुअली जो हम काम करने जा रहे हैं, जिस पॉइंट ऑफ एक्शन से हम एक्चुअली हम ट्रेड एग्जीक्यूट करने जा रहे हैं, क्या वो सही है या नहीं। तो उस जगह पर आकर के देखिए यहाँ पर आपको रिजेक्शन देखिए, प्राइस हमारा नीचे की तरफ गिर गया। ये प्राइस इस एक जगह से जो नीचे की तरफ आया ना, आपके लेवल से टकराते ही प्राइस आपका नीचे की तरफ गिर गया। एंड यहाँ पर जो वॉल्यूम्स हैं वो भी इंक्रीज हो गए, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए। वॉल्यूम ब्रेकआउट्स क्या होते हैं, पिछले कई वीडियो में हम आपको बता चुके हैं कि प्रीवियस कैंडल से ज़्यादा अगर किसी भी कैंडल में वॉल्यूम आ जाती है तो वॉल्यूम का ब्रेकआउट हो जाता है। प्रीवियस कैंडल से ज़्यादा इस कैंडल में ब्रेकआउट आ गया तो ये वॉल्यूम का ब्रेकआउट है। तो यहाँ पर वॉल्यूम ब्रेकआउट के साथ साथ प्राइस ने अपनी रेंज के अंदर क्लोजिंग कर दी एंड वापस देखिए प्राइस आपका अप साइड की तरफ गया और फिर से नीचे की तरफ गिर गया। अब हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट कैंडल बन जाती है वो ये सेकेंड वाली कैंडल बहुत इंपॉर्टेंट बनती है, क्योंकि अब अगर इसके अंदर सेलिंग आनी है तो हमारी ये जो सेकेंड वाली कैंडल है इस रेंज के नीचे ही क्लोजिंग आनी है, सेलिंग आनी है। हमें क्या करना होता है कि जस्ट हम अपनी कंफर्मेशन के लिए अपने इस रेंज पर फॉर्मेशंस फॉर्म होने का वेट करते हैं। आपकी एंट्री की फॉर्मेशंस हो गई या फिर आपको स्टॉप लॉसेस लगाने, तो इसके लिए सबसे सेफ जगह यही होती है। स्टॉप लॉस लगाने की भी सबसे सेफ जगह यही होगी आपकी। जैसे प्राइस यहाँ पर आएगा हम लोग यहाँ से एग्जीक्यूशन करते हैं और जो टारगेट होता है, टारगेट इन द सेंस कि हमें चाहिए होते हैं ब्रेकआउट। ब्रेकआउट होने से पहले अगर आप ट्रेड एग्जीक्यूट कर ले तो इसके काफ़ी सारे मेथड होते हैं, बट ब्रेकआउट होने से पहले अगर आप कोई भी ट्रेड एग्जीक्यूट करते हो तो वहाँ पर आपको मूव्स बड़े मिलते हैं, मूवमेंट हमेशा बड़े मूवमेंट मिले। हमने क्या किया कि इस एक कैंडल के ब्रेकआउट होने से पहले ही हमने यहाँ पर अपने सिम्टम्स देखे और ये मेरा बन रहा था पॉइंट ऑफ एक्शन। इस एक जगह से रीड करते हुए डाउन साइड की तरफ हम आए। अब हमें इस एक जगह से मिल जाते हैं हमारे ट्रेड करने के सिम्टम। ब्रेकआउट होने से पहले हम लोग यहाँ पर अपना ट्रेड एग्जीक्यूट करते हैं, फिर ब्रेकआउट, जब जब यहाँ पर ब्रेकआउट होगा ना आपको वॉल्यूम्स, वॉल्यूम्स के हमेशा ब्रेकआउट दिखाई पड़ेंगे। किसी भी मेजर एरियाज को ब्रेक करने के लिए वॉल्यूम्स की ज़रूरत पड़ती ही पड़ती है और अगर हमने ब्रेकआउट से पहले ट्रेड एग्जीक्यूट कर लिया तो वो सारी की सारी वॉल्यूम्स हमारी हेल्प करती हैं प्रॉफिट्स को इंक्रीज करने में। समझ में आया? ये दो तरह के पॉइंट ऑफ एक्शन है एक्चुअली जिसका यूज़ हम लोग करते हैं ट्रेड एग्जीक्यूट करने के लिए, और ये दोनों ही पॉइंट ऑफ एक्शन बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। आप इसकी प्रैक्टिस करना। अभी हम इसका एग्जाम्पल आपको दिखाते हैं। फर्स्ट वाले का एग्जाम्पल हम आपको देंगे जो ट्रेड हमने आज के दिन किया ग्लेनमार्क में। अब जैसे ग्लेनमार्क है, ग्लेनमार्क के अंदर मेरे लिए जो आज की रेफरेंस कैंडल है वो सारी मार्किंग्स को हम रिमूव कर देते हैं एंड जो रेफरेंस कैंडल मेरी निकल के आएगी वो है ये वाली कैंडल।
हमें देखना है कि प्राइस ने इस जगह से क्या रिएक्शंस दिखाए हैं, क्योंकि यही हमारी इंपॉर्टेंट कैंडल है। इस कैंडल के पास से आप रीडिंग्स करो, आप रीडिंग स्टार्ट कर दो, आपको बहुत सारी चीज़ें समझ आ जाएंगी, बहुत सारी चीज़ें समझ आने लगेंगी। देखिए जैसे कि इस एक कैंडल के ब्रेकआउट के बाद में, जस्ट सिर्फ इस एक कैंडल के ब्रेकआउट के बाद में प्राइस ने कितने परसेंट का मूव दिखाया है, करीब दस परसेंट का। एंड इसी एक जगह से प्राइस फिर आपका सीधे नीचे की तरफ गिर भी गया है ना। यहाँ पर इसने कुछ ऑर्डर्स लिए थे, आप लोअर टाइम फ्रेम पर देखोगे तो बहुत अच्छे प्राइस एक्शन यहाँ पर बने। अगेन देखिए ऐसा क्या हुआ कि प्राइस जब अप साइड की तरफ आया तो seven ninety five point five five इस जगह को ब्रेक करते ही प्राइस ने फिर से दस परसेंट का मूवमेंट दिखा दिया अप साइड की तरफ। यहाँ पर देखिए है ना, साढ़े आठ परसेंट का ये पूरी कैंडल करीब दस, दस उस परसेंट की बनी, देखिए दस परसेंट की कैंडल है। तो ये जो भी पाँच परसेंट और दस परसेंट हम करें, इससे हमें क्या समझ में आ रहा है कि seven ninety five point five five is a important area, ये एक पॉइंट ऑफ एक्शन है मेरा। अब इस पॉइंट ऑफ एक्शन को जस्ट मार्क करके ट्रेड नहीं हो जाएगा, आप यहाँ से रीडिंग्स करिए अपनी, आप रीड करिए क्या हो सकता है। हम देख रहे हैं कि प्राइस जब से seven ninety five point five five की रेंज के अंदर आया है तब से बाहर की तरफ गया नहीं। यहाँ पर देखिए डाउन साइड की तरफ क्लोजिंग, ओपनिंग रेंज के अंदर यहीं क्लोजिंग हो गई, ओपनिंग रेंज के अंदर वापस से क्लोजिंग, ओपनिंग रेंज के अंदर यहीं पर क्लोजिंग, ओपनिंग रेंज के अंदर क्या हुआ। जो चीज़ अभी हम चार्ट पर आपको समझा रहे थे कि एक एरिया जहाँ से प्राइस आपका again and again down side की तरफ गिर रहा हो, आप ऐसा ग्लेनमार्क में ही नहीं, आप किसी भी स्टॉक में फाइंड कर लो, किसी भी स्टॉक में जितना बड़ा टाइम फ्रेम उतना ही सूटेबल टाइम फ्रेम, उतना ही कंफर्म टाइम फ्रेम होता है। एक कंफर्म कैंडल ट्रेडिंग स्ट्रेटजी जिसको कि हम ट्रेड करते हैं, कई बार इसको हमने ट्रेड करके भी आप लोगों को दिखाया, क्लास वगैरह में भी डिस्कस होती है। आज के ट्रेड में बेसिकली हमने इन दो कॉन्सेप्ट का यूज़ किया था। कंफर्म कैंडल ट्रेडिंग स्ट्रेटजी में क्या होता है कि हम लोग कैंडल्स की काउंटिंग करते हैं, काउंटिंग के बाद में वहाँ पर अपने लेवल स्ट्रॉ करके रीडिंग करके ये देखने की कोशिश करते हैं कि आज प्राइस डाउन साइड की मूव दिखा सकता है या फिर यहाँ पर रेड कलर की कैंडल फॉर्म हो सकती है या ग्रीन। एक जो Falling Rose और डिक्रीजिंग रोज होता है वो तो हम लोग करते हैं, बाकी उससे बहुत बेहतर काम करता है कंफर्म कैंडल ट्रेडिंग स्ट्रेटजी। अब यहाँ पर देखिए क्या हुआ है कि ये जो ग्रीन वाली कैंडल है, आप इस ग्रीन वाली कैंडल का हाई मार्क करो, इसके बाद में प्राइस ने मूव किस तरह का दिखाया है आप उसको रीड करो कि प्राइस यहाँ पर अपने लो को ब्रेक कर रही है, लोज ब्रेक हो रहे हैं। अगेन देखिए क्या हो रहा है, लो ब्रेक हो रहा है, है ना, लोज लगातार ब्रेक हो रहे हैं एंड हाई ब्रेक ही नहीं हो रहा है, हाई ही ब्रेक नहीं हो रहा है। यहाँ पर ये वाली कैंडल बन जाती है और ये वाली अपनी कैंडल बन रही है। हमने इसमें क्या देखा है कि बुलिश मूवमेंट तो कोई है ही नहीं। जब जब प्राइस आपका seven ninety five point five five से टकरा रहा है सीधे नीचे की तरफ गिर रहा है, जब जब seven ninety five point five zero पर टकरा है नीचे की तरफ गिरा। और कंफर्म कैंडल से भी हमें ये समझ में आ रहा था कि आज इसके अंदर हो ना हो आज बनेगी रेड कैंडल ही। ओवरऑल ये सेटअप था आज के ट्रेड करने का। आप देखोगे तो बिल्कुल एग्रेसिव एंट्री थे, क्योंकि इतना कंफर्म थे हम कि स्टॉप लॉस फिलहाल नहीं जाने वाला है, अगर एक सही जगह पर हमको हमारा स्टॉप लॉस मिल गया। हमने यहाँ पर क्या देखा कि ये जो सबसे हाई वॉल्यूम थी ना, सबसे हाई वॉल्यूम, हमें एंट्री हमने ऊपर में नहीं ली, हमने प्राइस का इस रेंज के अंदर वापस आने का वेट किया, क्योंकि हाई वॉल्यूम है। अब प्राइस के अंदर अगर बाइंग सही तो प्राइस को ऊपर की तरफ जाना चाहिए, ऊपर की तरफ जा रहा है तो ये चला जाए, क्योंकि हमें बाइंग करनी नहीं, हमें सिर्फ सेलिंग करनी है, इससे तो ये तो क्लियर ही हो गया ना कि हम बाइंग नहीं करेंगे। हमने जस्ट क्या किया ना, दस चालीस की कैंडल का हाई मार्क कर लिया यहाँ पर। अब हाई मार्क करने के बाद में प्राइस को ऊपर की तरफ जाना तो चला जाए, अगर वापस से प्राइस हमारा रेंज के अंदर आया, यहाँ पर आप देख रहे होगे seven ninety four point five five, just बीस पैसे का फ़र्क था, seven ninety four point three five, seven ninety four point three five पर हमारी एंट्री थी, जो हमने अपना स्टॉप लॉस लगाया था, जस्ट हमारा डे हाई का स्टॉप लॉस था। नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल लग रहा था हमें कि आज मार्केट हमारा स्टॉप लॉस लेगी, क्योंकि जहाँ से रिजेक्ट होकर के नीचे की तरफ गिरी है ना मार्केट, पिछले चार दिन से वहीं से गिर रही है नीचे की तरफ। और ये प्रिडिक्शन तो अपना संडे को ही लग गया था कि फार्मा के अंदर हम लोग मंडे को हमने स्टॉक दिया था, कुछ सिप्ला, डॉक्टर रेड्डी कुछ स्टॉक दिए थे बाई के लिए, क्योंकि उस दिन वो सिम्टम में बाई के लग रहे। हालांकि हमने ट्रेड नहीं किया था उनको, ट्रेड उस, उस दिन हमने जो किया था शायद कोटक महिंद्रा बैंक को ट्रेड किया था। आज ग्लेनमार्क, क्योंकि मैं फार्मा सेक्टर में करनी है short selling, so short selling के लिए सबसे बेहतरीन स्टॉक था। कुल मिलाकर के संडे से ही हम मान के बैठे हैं कि हमें इसके अंदर शॉर्ट सेलिंग करनी है, और आज जैसा सेटअप मिला ये बहुत अच्छा सेटअप था ट्रेड करने का। हमने क्या किया, पिछले तीन दिन से, तीन दिन से जो वॉल्यूम्स आ रही हैं आपकी प्राइस का जो लो लग रहा था, जस्ट तीन दिन के लो के नीचे हम अपना टारगेट लगा करके बैठे हुए थे। जैसे ही प्राइस का मूवमेंट डाउन साइड की तरफ आया ना, यहाँ से हम अपने प्रॉफिट्स बुक करके चुपचाप बाहर निकल गए। तो ये ओवरऑल अपना सेटअप था ग्लेनमार्क का। और जो पॉइंट ऑफ एक्शन अभी हमने आपको बताए हैं, आप उन्हें प्रैक्टिस करो, बैक टेस्ट करो, कुछ स्टॉक्स उठाओ और उन स्टॉक्स के ऊपर प्रैक्टिस करो, आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में आने लगेंगी, बहुत सारी चीज़ें। सो आई होप कि वीडियो से काफ़ी कुछ आपने समझा हो, कुछ सीखा होगा। वीडियो अच्छा लगा तो ज़रूर से ज़रूर लाइक कीजिएगा। TELEGRAM CHANNEL का लिंक डिस्क्रिप्शन में, आप लोग TELEGRAM CHANNEL ज्वाइन कर सकते हो। कई बार ऐसा होता है कि हम YouTube पर जब कुछ अपलोड नहीं कर पाते हैं, या फिर कई बार ऐसा होता है कि स्टॉक्स जो कि इंट्राडे के लिए हम ट्रेड करने के लिए देना होता है, तो वो टेलीग्राम ग्रुप के थ्रू हम शेयर कर देते हैं, तो वहाँ से आपको वो सपोर्ट हमेशा मिलता रहेगा। So thanks, goodbye and we will meet again.